हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल Archana Online Classes में। आज की इस वीडियो में हम Bihar Paramedical Exam 2024 के लिए हिंदी के जो है समास चैप्टर को देखने वाले हैं और समास के आज हम सारे जो परिभाषा को देखेंगे, इसके अलावा इसके भेद को देखेंगे कि कितने प्रकार के होता है और इसके जो सारे प्रकार जो है उनके हम जो एक एक करके अच्छे तरह से जो है आसानी से समझेंगे। और इसके अलावा हम आप लोग को जो है इसको जो आसानी से बनाने के लिए जो है जो तरीका यहाँ पर दिया हुआ है उसको भी अच्छे से समझाने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखें और चैनल पर नए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और जो है आपको जो भी यहाँ पर जो वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है उन सारे को जो आप एक बार ज़रूर देखें, क्योंकि उससे जो आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है आपकी एग्ज़ाम में, जिससे कि आपका जो है गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो है स्टार्ट करते हैं समास से। तो समास क्या है? तो समास जो होता है दो या दो से अधिक पद जब अपने विभक्ति चिन्ह या अन्य शब्दों को छोड़कर एक पद हो जाते हैं तो यह जो है समास कहलाता है। यानी कि जो हमारा समास होता है इसमें क्या होता है, दो या दो से अधिक पद जो होता है वे अपने विभक्ति चिन्ह को या अन्य शब्दों को छोड़कर एक पद हो जाते हैं तो ये हमारा समास कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है राजा की कन्या, तो क्या हुआ, यह राजा की कन्या जो हो गया यहाँ पर राजकन्या, यानी कि जो की विभक्ति है यहाँ पर ये क्या हुआ, यह जो लुप्त हो गया, हट गया और राजकन्या ये बन गया शब्द। नेक्स्ट यहाँ पर भाई और बहन, तो यहाँ पर जो डैश लगाकर और को हटा करके बना दिया गया भाई बहन। तो ऐसे पदों या फिर शब्दों में कभी पहला पद या शब्द जो है वह पूर्व पद यानी कि प्रधान होता है, तो कभी दूसरा पद जो है उत्तर पद हो जाता है प्रधान। कभी कभी सभी पद ही प्रधान या फिर गौण होते हैं। राजकन्या में क्या उत्तर पद प्रधान है, अर्थात जो लिंग और वचन है वह कन्या के अनुसार होंगे। जैसे कि राजकन्या आ रही है यानी कि राजा नहीं आ रहा है, राजकन्या यानी कि राजा की कन्या आ रही है, तो यहाँ पर क्या हुआ, हमारा जो कन्या पद हुआ यह जो है प्रधान हुआ। अब हम जो है समास के भेद को देखते हैं कि कितने प्रकार के भेद इसके होते हैं। तो यहाँ पर आपका दिया हुआ एक समास के अगर भेद की बात करें तो इसके मुख्यतः जो छह भेद होते हैं, तत्पुरुष समास होते हैं, कर्मधारय समास होते हैं, बहुव्रीहि होते हैं, अव्ययी भाव होते हैं, द्वंद्व होते हैं और द्विगु होते हैं। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे तत्पुरुष समास की। तो जिस समास में अंतिम शब्द यानी कि जो उत्तर पद है वह प्रधान हो तो उसे हम लोग तत्पुरुष समास कहते हैं। और यहाँ पर दिया हुआ जैसे कर्म तत्पुरुष है, इसमें जो को चिन्ह का लोप हो जाएगा, चिड़ी मार चिड़िया को मारने वाला, सिर तोड़ सिर को तोड़ने वाला, जलधर जल को धारण करने वाला, यानी कि जो तत्पुरुष है इसमें हमारा क्या हो जाता है, जो हमने कारक देखा था कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान को के लिए अपदान से संबंध का के किस संबोधन, यहाँ पर जो है जो भी सारा कारक को हमने भेद को देखा था तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो कारक चिन्ह का उपयोग रहेगा वो हमारा तत्पुरुष समास हो जाएगा। ऐसे आप लोग छीन सकते हैं। जैसे कि जलधर है तो जल को धारण करने वाला, यहाँ पर जो को आया, को कौन सा है, यह जो है कर्म तत्पुरुष है, यानी कि कर्म जो है कारक होता है उसका यहाँ पर जो है यूज किया गया है। तो इस टाइप से आप लोग जो है इसको बना सकते हैं। ओके, यहाँ पर जैसे करण तत्पुरुष दे दिया तो से चिन्ह का लोप हो जाएगा। जैसे कि रस भरा में रस से भरा, यहाँ पर से चिन्ह का लोप हुआ। धर्म भीरू में धर्म से भीरू, कामचोर में काम से चोर, और संप्रदान तत्पुरुष का भी दिया हुआ है यहाँ पर।
तो यहाँ पर जो है जैसे संप्रदान कारक की तरह संप्रदान तत्पुरुष दिया के लिए यहाँ पर चिन्ह का लोप हो जाएगा। जैसे कि न्यायालय दिया हुआ है तो न्याय के लिए आलय, देवालय यानी कि देव के लिए आलय, स्नान घर स्नान के लिए घर। तो यहाँ पर के लिए का जो है यूज़ किया गया है संप्रदान तत्पुरुष का। नेक्स्ट यहाँ पर अपादान तत्पुरुष तो से चिन्ह का लोप हो जाएगा। जैसे नेत्रहीन तो नेत्र से हीन, पदच्युत यानी पद से च्युत, हटा हुआ, पद भ्रष्ट, पद से भ्रष्ट। और संबंध तत्पुरुष यानी कि का, की, के चिन्ह का लोप हो जाएगा। जैसे राजपुत्र दिया हुआ है तो राजा का पुत्र यानी राजा की कन्या, कन्या का दान, कन्यादान। तो तत्पुरुष समास में हमारा क्या हो जाएगा, इसमें जो है चिड़ी मार हो गया, चिड़िया को मारने वाले, यानी कि ये सारे जो चिन्ह आ जाएँगे, इस जो वर्ड रहेगा उसका आप लोग को तोड़ना है। जैसे रस भरा तो रस से भरा, तो इसमें क्या आ रहा है, से विभक्ति आ रहा है, से विभक्ति आ रहा है ना, तो इसमें जो कारक की विभक्ति जिसमें भी आएगा वो हमारा हो जाएगा तत्पुरुष समास। इससे आप लोग ऐसे याद रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हमारा अधिकरण तत्पुरुष, तो इसमें क्या होता है, में चिन्ह का लोप हो जाएगा। जैसे नरोत्तम तो नरो में उत्तम है, में चिन्ह क्या पर कारक विभक्ति में आया हुआ है, पुरुषोत्तम पुरुषों में उत्तम, रणवीर रण में वीर, दानवीर दान में वीर। तो हमारा सारा क्या हो जाएगा, ये जो है हमारा सारा जो है तत्पुरुष समास का जो है वह हो जाएगा एग्जाम्पल। ओके, यहाँ पर जो है थोड़ा हार्ड भाषा भी दिया हुआ है, कठिन, तो उसको हम जो है सारे आप लोग को ट्रिक यहाँ पर बता देंगे। नेक्स्ट दिया हुआ है कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास में बताया जा रहा है कि कर्ता तत्पुरुष को ही कर्मधारय कहते हैं, और इसमें प्रायः प्रथम पद विशेषण और दूसरा पद जो विशेष होता है। जैसे कि यहाँ पर दिया वीर बाला, तो वीर बाला यानी कि हम जब इसे अलग करेंगे तो वीर है जो बाला, यानी कि एक जो पद है प्रथम पद है हमारा वीर जो है वो विशेषण को बना रहा है। नील कमल में नीला है जो कमल, महाकाव्य में महान है जो काव्य, जो हमारा वीर है, नीला है, महान है, सारा विशेषण को बताया जा रहा है। और दूसरा पद जो विशेष है, जो कि विशेषण की जो यहाँ पर विशेषता बता रहा है, वीर है जो बाला, यानी कि कौन है तो बाला जो है वो वीर है, नीला कौन है तो कमल है, महान कौन है तो यह काव्य है। तो ये हमारा कर्मधारय समास हो जाता है। और अगर हम इसको जो आप लोग को ट्रिक की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा कि कर्मधारय समास में जो है हम लोग ऐसे लिखते हैं वीर बाला तो वीर है जो बाला, यानी कि कोई विशेष कोई अर्थ जो है वो नहीं निकल रहा है। जैसे कि वीर है जो बाला तो कौन बाला है यह पता नहीं, यानी कि कोई सी विशेष जो व्यक्ति का यहाँ पर बोध नहीं होगा, तो वो हमारा हो जाएगा कर्मधारय समास। नेक्स्ट यहाँ पर अगले यहाँ पर हमारा बहुव्रीहि समास। तो बहुव्रीहि समास क्या हो जाता है, तो इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, बल्कि समस्त पद से किसी अन्य शब्द का बोध होता है। जैसे कि यहाँ पर बताया जा रहा है दशानन, तो दस है आनंद जिसके यहाँ पर रावण का बोध हो रहा है। लंबोदर तो लंबा है उधर जिसका गणेश का बोध हो रहा है। नीलकंठ यानी नीला कंठ जिसका भगवान शिव का बोध हो रहा है। और वीणा पानी यानी कि वीणा है पानी यानी कि हाथ में जिसके तो सरस्वती जी का बोध हो रहा है। तो बहुव्रीहि समास हम अगर इसको जो आसानी से बात करें समझने की, तो बहुव्रीहि समास में क्या हो जाएगा कि इसमें दशानन जैसे आपका दिया हुआ है तो दस है आनंद जिसके, यानी कि किसी एक जो है किसी व्यक्ति का किसी महान जो है यहाँ पर व्यक्ति का बोध होगा, जैसे कि दस हान जिसके तो यहाँ पर जो एक शब्द निकल कर आए तो किसके है तो रावण के है। लंबोदर लंबा है उधर जिसका तो वो किसका है, यानी कि किसी जो यहाँ पर व्यक्ति का यहाँ पर जो बोध हो जा रहा है किसी जो है प्रधान का, तो यहाँ पर जो जैसे कि गणेश हो गया, नीलकंठ, तो यहाँ पर जो शिव जी का अर्थ निकल रहा है, भगवान शिव हो गया, बिना पानी यानी कि माता सरस्वती हो गई। तो इन सारे से जो है जब बहुव्रीहि समास में हमारा हो जाएगा कि कोई जो है विशेष निकल जाए कि हम लोग लंबोदर किसे कहते हैं तो गणेश जी को कहते हैं, यानी कि कोई यहाँ पर जो है कोई विशेष जो व्यक्ति हो गया इनका यहाँ पर जो है पता चल जा रहा है तो वो हमारा बहुव्रीहि समास हो जाएगा, जो कि किसी को जो है किसी समस्त पद में कोई भी यहाँ पर पद प्रधान नहीं होता, बल्कि समस्त पद में से किसी अन्य शब्द का बोध हो जाता है यहाँ पर, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं। अगले यहाँ पर हमारा अवयवी भाव समास दिया हुआ, तो इसका पहला पद अवयव होता है और यह क्रिया विशेषण के रूप में प्रयुक्त होता है। जैसे कि दिया हुआ वह प्रतिदिन आ रहा है, प्रतिदिन हमारा क्या हुआ, क्रिया विशेषण दिया हुआ है। प्रतिदिन, हर दिन, यथाशक्ति, शक्ति भर है, यानी कि अकारण यानी कि बिना कारण के और बखूबी यानी खूबी के साथ। तो इस तरह के हमारा जो वाक्य हो जाएगा वह अवयवी भाव का हो जाएगा। ओके, अब हम लोग चलते हैं द्वंद्व समास की ओर। अगले यहाँ पर हमारा दिया हुआ द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास क्या होता है, इसके सभी पद प्रधान होते हैं, जैसे कि माता पिता, माता और पिता, भाई बहन यानी कि भाई और बहन, राधा कृष्ण, लोटा डोरी, दाल भात। और अगर आप लोग को जो ऐसे नहीं याद कर तो आप लोग याद रखना कि जो एक शब्द रहेगा ना, एक शब्द रहेगा, इसका यहाँ पर जो उल्टा दिया रहेगा, बीच में डैश ऐसे दिया रहेगा, तो वो हमारा हो जाएगा द्वंद्व समास। ये हो गया आप लोग का एक ट्रिक। ओके, तो जैसे कि यहाँ पर जो है माता पिता दिया है, माता को यहाँ पर जो विपरीत की अगर बात करें तो पिता हो जाएगा, भाई का बहन, राधा कृष्ण, लोटा डोरी, दाल भात। तो अगर बीच में ऐसे डैश वाला लगा कर भी दिया जाएगा और दोनों पद इसमें क्या हो जाएंगे, प्रधान हो जाएंगे। सभी पद यहाँ कह सकते हैं कि प्रधान है, तो वो हमारा हो जाएगा द्वंद्व समास। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर हमारा द्विगु समास है, तो क्या होता है, इसका पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण होता है। तत्पुरुष कर्मधारय समास की तरह इसका उत्तर पद प्रधान होता है। अगर इसको जो हम आसानी से अगर बात करें याद करने की, जो द्विगु समास क्या हो जाएगा, तो इसमें जो कोई भी हमारा शब्द रहेगा इसको हम जो तोड़ेंगे तो क्या होगा, कोई हमारा संख्या का बोध हो जाएगा। जैसे कि एक दो तीन ये सब संख्या आएगा हमारा, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा द्विगु समास हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर त्रिफला, तो त्रिफला में हमारा क्या हो जाएगा, तीन है, तीन फलों का समाहार है। देख सकते हैं यहाँ पर संख्या तीन का बोध रहा है। चौराहा में चार राहों का समाहार, चार का यहाँ पर जो संख्या है। पंचमुख में पांच मुख का समाहार, यानी कि पंच है तो पाँच है। तो यहाँ पर जब संख्या इस टाइप का आपका दिया रहेगा तो वो हो जाएगा हमारा द्विगु समास। तो इससे जो है आप लोग के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और भी ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप लोग को आज की इस वीडियो में हमने जो है समास को बहुत अच्छी तरह समझाने का कोशिश किया है, तो ऐसे ही हमारे चैनल के साथ बने रहे। धन्यवाद।